हेलो दोस्तों, सुबह की भागम दौड़ में कुछ समझ ना रहा हो कि नाश्ते में आज क्या बनाया जाए तो एक बार आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें।
हेलो दोस्तों, मैं हूँ राधा और radha ji ki kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है।
यदि आपको मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों, इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने आधा कप मूंग की साबुत दाल ली, छिलके वाली। इसमें जो है स्वाद अच्छा आता है। बाकी आप चाहो तो धुली हुई दाल भी यहाँ ले सकते हो जिसमें छिलका नहीं आता है। आधा कप दाल को हमने ओवरनाइट के लिए भिगो के रख दिया था पानी में। इससे दाल हमारी अच्छे से फूल चुकी है। हाथों से दबा के देखा, छिलका भी दाल का निकल रहा है तो बस बढ़िया से फूल चुकी है। आप यदि रात में भिगोना भूल जाओ यहाँ पर दाल को तो सुबह के टाइम पे भिगो सकते हो दो घंटे के लिए। गर्म पानी कर ले, उसमें दाल को डाल दें दो घंटे तक। आधा ही कप हमने यहाँ चावल ले लिए, जितनी दाल उतने ही चावल लेने हैं आपको। इनको भी ओवरनाइट हमने भिगो के रखा है। अच्छे से चावल भी हमारे फूल चुके हैं, हाथों से टूट रहे हैं, बस इतने ही करने हैं। एक मिक्सी का जार ले लेंगे, दाल और चावल दोनों को डाल देंगे मिक्सी के जार में। धो लेना दो तीन बार पानी में, उसके बाद इसमें डालें। फ्लेवर देंगे, उसके लिए हमने यहाँ एक हरी मिर्च ली, बड़ी वाली, छोटा सा अदरक का टुकड़ा, चार पाँच लहसुन की कली। कुछ तो दाल चावल में पानी चला ही गया है, आधा ग्लास के लगभग इसमें हम पानी और डाल देंगे। तो इससे ज़्यादा पानी आप बिल्कुल नहीं डालें, क्योंकि इतना पानी परफेक्ट है, कम के लिए हम बाद में डाल सकते हैं, बट ज़्यादा हो जाएगा तो उसको फिर कम नहीं कर पाएँगे। तो इतने ही पानी डाल के अच्छे से ब्लेंड करें। एक बड़े से बाउल में हमने ट्रांसफ़र कर लिया है, एकदम दाल और चावल हमारे बढ़िया से पिस चुके हैं, यहाँ देख सकते हो। अब आपको क्या करना है, थोड़ी सी हींग डाल देनी, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर होता है और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देना और दोनों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। गैस ऑन करके हमने यहाँ कढ़ाई रख दी है, थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल डालेंगे, दो बड़ी चम्मच के लगभग। जीरा डाल देंगे आधी चम्मच और आधी चम्मच ही काली वाली सरसों, थोड़ी सी हींग। जीरा, सरसों और हींग तीनों को ही चटकने देंगे, इससे बहुत अच्छा टेस्ट हो जाता है फिर ऑयल में, जिससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है पूरी रेसिपी में। एक प्याज को हमने यहाँ बारीक कट कर लिया और इसमें डाल दिया है। साथ में हरी मिर्च, अदरक और लहसुन तीनों को खल्लड़ में कूट के डाला है, कूट के ही डालें, कट करके ना डालें, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। सभी को हल्का सा सोटी करेंगे, बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं पकाना है, बस इतना ही पकाना है हमें। थोड़े से करी पत्ते डाल देंगे, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। यदि आपके पास हो तो ज़रूर डालें, नहीं हो तो फिर स्किप कर दें। सभी को हल्का हमने यहाँ पका लिया। अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे तो गैस की फ्लेम पहले स्लो कर लेंगे। एक चौथाई चम्मच के लगभग हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर डाल देंगे एक चम्मच, वो एक चुटकी गरम मसाला, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और इसमें हम चाट मसाला डाल देंगे। आप चाहो तो आमचूर पाउडर भी डाल सकते हो यहाँ पर। और साथ में ही हम इसमें किचन किंग मसाला डालेंगे। तो फ्रेंड्स, अब इन सभी को हम स्लो गैस पे बिल्कुल हल्का सा भूनेंगे, इससे कलर अच्छा आ जाता है, बट बिल्कुल भी ज़्यादा कुक ना कर लें मसाले को, वरना ये जल भी जाते हैं, तो जल्दी करें थोड़ा। अब हमने यहाँ चार उबले हुए आलू लिए, छोटे हैं इसलिए मैंने चार ले लिए, यदि आपके आलू बड़े हों तो दो ही काफ़ी हैं। उनको हाथों से तोड़ के डालना है, मैश या ग्रेट ना करें, क्योंकि छोटे मोटे आलू के टुकड़े रहते हैं ना, तो फिर खाने में रेसिपी में अच्छे लगते हैं। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और एकदम बढ़िया चटपटी सी आलू की हमारे यहाँ फीलिंग बन चुकी है, तो उसको थोड़ा कलार लेंगे, जिससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। तो अच्छे से दो तीन मिनट हमने बीच बीच में एक दो बार इसको चला के भी देख लेना है। उस स्लो गैस पे इसको पका लिया तो हरे धनिया की पत्ती डाल देंगे और गैस को बंद कर देंगे, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, हरे धनिया की खुशबू बनी रहती है। गैस ऑन करके हमने यहाँ तवा रख दिया है, आप है ना कढ़ाई में भी इसको बना सकते हो, पैन में भी बना सकते हो, तवे पे भी बना सकते हो। अब आपको एक चम्मच भरकर बेटर ले लेना है दाल और चावल का और अच्छे से उसको गोल गोल फैलाते जाना है। तो फ्रेंड्स गोल गोल फैलाएं, हल्का मोटा ही रखें क्योंकि खाने में टेस्टी लगता है, बिल्कुल ज़्यादा इसको हम पतला नहीं करेंगे यहाँ पर। और अच्छे से इसको फैला देंगे, थोड़ा एक जैसा कर देंगे जिससे दिखने में अच्छा लगेगा और इसको थोड़ा सिकने देंगे। ऑयल वगैरह तवे पे आप बिल्कुल भी ना लगाएं, इसको ऐसे ही फैलाएं। अब इसको जब अच्छे से सीख जाए तब इसमें थोड़ा सा हम यहाँ ऑयल लगाएंगे और अच्छे से सेकेंगे। तो दोनों साइड से अच्छे से सिक जाता है, कच्चा नहीं रहता है। दाल और चावल का है ना नाश्ता, इसीलिए। अब जो हमारी चटपटी सी आलू की फीलिंग है उसको भी इसमें आधे में लगा देंगे हम इस तरीके से और थोड़ा थोड़ा इसको दबा देंगे और सीखने देंगे। आप देख रहे हो हल्का ब्राउन कलर हो गया है, अच्छे से हमारा ये सिक चुका है। तो इसको टर्न कर देंगे और बस फ्रेंड्स दोनों साइड से अच्छे से सीख जाता है। तो इतना ही सेकें, इससे ज़्यादा ना सेकें। ये बहुत ही खाने में सॉफ्ट नाश्ता हमारा बनकर तैयार होता है दाल और चावल का। वो आलू की चटपटी फीलिंग से तो फिर खाने में मज़े ही आ जाते हैं। सेम वैसे ही आपको मैं एक बार और बता देती हूँ, ऑयल को आप थोड़ा पोंछ लें यदि तवे पे रह जाता है तो, और उसके बाद इसको फैला दें, एक चीला सा बना लेंगे दाल चावल का, बट थोड़ा मोटा बनाएंगे तो खाने में टेस्टी लगता है। और ऑयल लगा देना। और फ्रेंड्स ऑयल लगाना पूरी तरीके से ऑप्शनल है, बाकी आप चाहो ना तो दाल चावल का नाश्ता है तो हेल्थी भी बना सकते हो, बिना ऑयल के भी इसको सेक सकते हो। जो लोग मतलब ज़्यादा ऑयल वगैरह पसंद नहीं करते हैं वो लोग कर लें, बाकी थोड़ा सा ही ऑयल लगता है इसमें, ज़्यादा ऑयल बिल्कुल नहीं लगता। आलू की फीलिंग रख देना है, उसको फोल्ड कर देना है और एकदम बढ़िया हमारा दाल और चावल का यहाँ नाश्ता बनकर तैयार हो गया। तो सभी भी इसको आप यहाँ इसी तरीके से बनाकर तैयार कर लें। फटाफट से इसको सर्व करते हैं। तो टमाटो केचप के साथ इसको हमने सर्व किया। आप हरी मिर्च की चटनी के साथ इंजॉय कर सकते हैं। बहुत टेस्टी नाश्ता है फ्रेंड्स दाल और चावल का, तो प्लीज़ आप ज़रूर बनाएं इसे।